Hello everyone, welcome back to our YouTube channel तो थमनेल देखके वापस आए क्या अगर थमनेल देखके वापस आए हो या थमनेल देखके आपने ये YouTube का वीडियो ओपेन किया है तो अब दिल पे पत्थर रखके मुझे कहना पड़ेगा कि आपका काड दिया गया है अगर आपको लगता है कि आप डेटा इंट्री जॉब घर पे बैठके दो सु तीन हजार रोपे डेली के कमाल होगे तो इसके सचाई जानते हैं तो आजकल Google, YouTube, Facebook, Instagram और यहां तक की WhatsApp के मेसेजजेस में भी आपको ठेर सारे स्पैम्स, वीडियो और एड्स चलते हुए मिलेंगे जिनमें वो कहेंगे कि डेटा इंट्री की जॉब करें और पाए दो से तीन हजार रोपे डेली के और वो भी घर बैठे वो भी दिन में दो से तीन घंटे काम किये हुए तो अगर यह आपको सच लगता है तो आज हम इसकी असली सचाई जानेंगे इस वीडियो में तो यह काम कैसे गरती है तो यह काम ऐसे गरती है कि पहले तो यह खोशते हैं धेर सारे बकरे बखरे मिलते हैं फिर यह क्या करते हैं फिर यह आपको कहेंगे कि यार मेरे कंपणी में ओन बोर्ड हो जाओ यह आपको नॉर्मल ओन बोर्डिंग करेंगे जैसे नॉर्मल कंपणियों की बागी कंपणियों की होती है यह वैसे ही ट्रै करेंगे आपको ओन बोर्ड करने का नहीं भी मांग सकते हैं, वह हम बाद में जानेंगे, तो आपको ट्रेनिंग के नाम पे पीडियाफ या ज्यादा से ज्यादा आपको एक लिखी हैंड नोट बुक में आपको एक समाहत देंगे, टाइप किया हुआ कुछ की MS Office कैसी यूज करें, या उनका कोई स्पेसिफिक ट से इन्हें भर देना हैं, और आपको मिल जाएंगे डेली के 300 रुपे, इतना एजी थोड़ी होगा, तो जी हाँ, इतना एजी नहीं है, पर फिर भी अभी तक तो यही स्टेप है, आगे क्या होता है, वह और देखते हैं, तो आप जैसे ही यह काम करने बैठ होगे, आप मन करोगे, पर उनकी डेडलाइन ऐसी होगे, कि आप मन लगा के भी नहीं कर पाओगे, तो फिर आप क्या करोगे, आप और ज्यादा मन लगाओगे, तन लगाओगे, दिमाग लगाओगे, बस कर दोगे, आप सोचोगे कि बस कैसे तैसे होई चाए, तो अगर आप डेडलाइन मिस करते हों आपको जैसे तैसे कहेंगे याँ देखो तुमने इतनी गलती है इसको फिर से रेक्टिफाई करो आप रेक्टिफाई चाजा ही बैठा होगा या को रिलेटिफ जो आपको फोन करेगा यार देखो मैं ऐसे जगह से बात कर रहा हूँ मैं कोट से आपको एक नूटिस आ रही है क्योंकि आपने यह कॉण्टराक्ट ब्रीच किया है आपने से इस कॉण्टराक्ट को डिलिवर नहीं किया है तो आपको fine पड़ेगी आप सोचे कि oh my god ये क्या हो गया अब मुझे इतनी fine देनी पड़ेगी oh no मेरे तो पैसे डूब गए आप tension वो फिर होगे इधर उधर मारे और आप सोचे कि क्या ना क्या मैं कर लू और अगर आप इससे भी नहीं डरते हो तो ये try करेंगे आपको एक जूटी notice भेजने का और ये police वाले भी बनके आपको धमका सकते हैं और फिर ये case close करने के पैसे मांगेंगे पैसे नहीं दोगे फिर भी पैसे मांगेंगे नहीं दोगे फिर भी मांगेंगे harass कर देंगे आपको आप जमाग पकड़ के बैढ़ जाओगे और अगर गल्दी से पुर्ष नो इंट्फरमिशन दे दी तो एक्स्प्लाइट होना पक्का तो फिर करना क्या इसका तो फिर सबसे पहले हमें तो यही जानना पड़ेगा कि इसको पहचाने कैसे इसको पहचानने के लिए सबसे बैला जो पॉइंट है हो सकता है आपको बुरा लगे पर यह सचाई है और सचाई बोलने में और सुनने में बुरा लग सकता है पर सचाई सचाई होती है आपको तो पहले यह जानना पड़ेगा कि आपके पास जो skills हैं अभी क्या वो skills से आप इतने पैसे कमा सकते हो अगर हाँ तो ठीक है अगर ना तो फिर आप समझ जा दूसरे चीज आपको जो देहान रखने हैं इनको पहचानते वक्त कि ये आपको कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी on board करने का तो जो नॉर्मल कंपनियां होती है या जो नॉर्मल लोग होते है जो रिक्यूप्मेंट करती है उनका पहला तो अब्जेक्टिव यह होता है कि उनके पास कुछ skills sets की requirement होती है उनके पास कुछ candidates होते है उनको दोनों को match करना होता है अगर match हो जाता है तो well and good अगर match नहीं होता है तो वह दूसरे candidate को देखते है और इसके लिए वह धेर सारे interview करते है पर यह ससुरे किसी के नहीं सरके हैं यह चाहेंगे आपको कि आप जल्दी से जल्दी on board हो जाए और अगर 2-3 दिन में भी हो जाएंगे तो कोई खास बड़ी बात नहीं है यह तुरण सब कुछ करतेंगे इनके काम के लिए qualification के कोई खास जरूरत नहीं होगी और यह जब कहते हैं कि यार आप मेरे company को join करो और आपको quick money मिलेगा जल्दी पैसे मिलेंगे तो या दो से तिन घंडे काम करके धेर सारे पैसे कामा लो या unlimited पैसे कामा लो तो आपको समझ जाना चाहिए कि नहीं यहाँ पर तो कुछ गलती है इसके आगे जो है सही नहीं होने वाली है चीज़े और और क्या हो सकता है और आपको यह भी पहचानना पड़ेगा कि यह आपसे बात किस तरीके से कर रहे है और कौन से प्लैटफॉर्म यूज़ कर रहे है अगर किसी कंपनी के ओफिशियल इमेल एडरस से या ओफिशियल डोमेन से आपको मेल आती है तो आप समझ सकते होगे हाँ चल उठी के इसकी authenticity कहीं न कहीं तक सही होगी अगर नहीं आती है personal email है, whatsapp है, instagram chat है, facebook है, telegram है सब बखवास है मेरे दोस्त अगर personal email भी है न तो दूर रहने का फिर यह आपसे आपकी जरुर से ज़्यादा details मांगेंगे आपका pen card, अधार card तो मांगेंगे ही फिर साथ में कहेंगे कि यह signature करके हमें दे दो यह document sign करके दे दो ऐसा कर दो, fake contract sign करवाएंगे और आपसे कहेंगे कि अरे यार यह तो formalities ही है और आप बिना पड़े हो सकता contract आप कर भी दो तो उससे थोड़ा दूर रहना और यह चीज़े थोड़ी ध्यान देना आप फिर हो सकता यह आप से कहें कि पैसे चाहिए किस चीज़ के हम आपको जो training provide कर रहें न सर उसके लिए आप हमें 500 रुपे दे दो, 1000 दे दो, 1500 दे दो जो कि आपको पहले मंत के पेचक के साथ मिल जाएगा या पहले हफ़ते के काम के साथ आप जब payment receive करोगे उसमें आ जाएगा तो यह दो सबसरी बड़ा scam है कि आपको पहले कभी पैसे नहीं देने है और बाद में भी पैसे नहीं देने पड़ते हैं अगर आप किसी अच्छी consultancy से कोई भी job join करते हो तो be 100% sure कि वो आपसे सामने अफ़रंटली पैसे नहीं चार्ज करेंगे वो जिस company के लिए आपको recruitment कर रहे हैं उससे पैसे वो खुद चार्ज कर लेंगे तो इनसे फिर बचना कैसे है तो आपको जितने भी लुभावने ads दिख रहे हैं उन पे please click ना करें आपको जो भी काम करवाया जा रहा है यह करवाया जाना होगा उसका आप written communication ले एक proper written communication और अगर आप इन सब चीज में first भी जाते हैं तो चिंता की कोई बात नहीं है क्योंकि इंडिया में bondage labor illegal है और कोई भी ऐसा contract जो कि आपके consent के बिना हुआ है वो void है तो क्यों tension ले रहो यार tension नहीं लेने का और हमेशा द्यान डखना है पैसे नहीं देने कोई भी तरह के पैसे आप इसमें नहीं दोगे तो नहीं दोगे और जो company आपको hire कर रही है उसके बारे में आप background detail चेक करे, verification करने की कोशिश करे Google पर searches करे अलग अलगता है कि keywords लगा के searches करे, scam keywords तो ज़रू लगा के search करे, फिर अगर आपको लगता है यह genuine है तो आप उसके साथ जा सकते हैं, तो इसी के साथ आप जानगे कि आपको कैसे scam से बशना है और मेरा भी वीडियो इसी के साथ कतम होता है मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए